चलो आपको सीधे लिए चलते हैं सीएम की VC में।
प्रयोग रहा, उसमें कई लोग बोलते हैं कि हमारे यहाँ टेस्ट ज़्यादा आ रहे हैं पॉजिटिव, लेकिन अगर हम टेस्टिंग ही नहीं करेंगे और टेस्टिंग बंद कर देंगे तो पॉजिटिव पेशेंट जीरो हो जाएंगे, लेकिन भविष्य के लिए हम लोग बहुत बड़ी अपनी दिक्कत पैदा कर देंगे। इसलिए बेहतर तो यह है कि जो हमने अपना टारगेट रखा है अपना 25,000 टेस्ट प्रतिदिन कराने का, उस पर हम मजबूती से काम करें। लेकिन मैं चाहता हूं कि हमारी अपना मीटिंग हो गई राज्य सरकारों के साथ केंद्र सरकार की, लेकिन अभी तक कोई स्टेट स्पेसिफिक फंडिंग या पैकेज केंद्र सरकार ने दिया नहीं है किसी भी राज्य को। मैं मानता हूं इन्फेक्शन के अनुपात पर केंद्र सरकार को, हम सभी साथियों को, खासकर हमारे जो सांसद महोदय यहाँ मौजूद होंगे, उनको भी दिल्ली में बात करनी पड़ेगी कि जब तक आप रिसोर्स नहीं देंगे, क्योंकि जो कोरोना का संघर्ष हो रहा है वो शहरों में है, हॉस्पिटल्स में है, देश के अलग अलग इलाकों में है। दिल्ली में तो हम लोगों को सहायता, सहयोग, समर्थन मिलना चाहिए, लेकिन जब तक आप पैसा नहीं मिलेगा तो किट्स हैं, मास्क हैं, हॉस्पिटल वेंटिलेटर्स हैं, ऑक्सीजन है, हम लोग कहाँ से लेकर आएंगे? इसलिए केंद्र सरकार का दबाव बनाकर हमें अपना स्टेट स्पेसिफिक फंडिंग हमें मिलनी चाहिए। एक दो पॉइंट एंड में कहना चाहता हूँ। कुछ साथियों ने कहा कि नरेगा के जो काम हैं, जो नई पंचायत बनी है, वहां पर काम सैंक्शन नहीं हो पा रहे हैं। तो अभी हमने डिसाइड कर लिया है कि जो पुराने परिसीमन के आधार पर पंचायतें थी उसके आधार पर काम सैंक्शन हो जाएंगे, कहीं पर भी काम रुकेंगे नहीं। और हमने टारगेट तो नरेगा में आप जानते हैं मुख्यमंत्री जी की नरेगा में टारगेट नहीं दे सकते, डिमांड ड्रिवन स्कीम होती है, लेकिन लोगों को प्रेरित हम लोग कर रहे हैं कि पिछले साल जो हमारा आंकड़ा था उससे ज्यादा हम लोग पहुंच सकें। और नरेगा में ही हम लोग पीने के पानी का हो, सिंचाई की व्यवस्था हो, और उन कामों को अंडरटेक कर रहे हैं जो इंडिविजुअल काम है। 80% काम नरेगा में हो रहा है वो लोगों के मकान निर्माण का हो रहा है, शौचालय निर्माण का हो रहा है और अपने खेतों में काम कर रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर कर रहे हैं। और मुझे लग रहा है कि इस दिशा में ग्रामीण परिप्रेक्ष्य में अभी हम लोग सुरक्षित हैं, लेकिन हमें लापरवाही हम करें ये मैं समझता हूँ रिस्क हम उठा नहीं सकते। बाकी सब लोग सहयोग से काम कर रहे हैं। राजस्थान सुरक्षित रहे, समृद्ध रहे, संपन्न रहे और भविष्य में हम लोग इसी प्रकार काम करते रहे, मैं उम्मीद करता हूँ। धन्यवाद।
धन्यवाद आपका। अभी भी मंजू मेघवाल बैठी है क्या? अभी मैसेज आया उनका। जायल, ओके। शिवी जोशी जी,
ये अपना मिस्टेक है इसका मतलब बैठी हूँ तो बोल।
अच्छा हाँ बोलिए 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 बोलिए, जल्दी जल्दी बोलिए, 2 मिनट।
हेलो सर, नमस्ते सर।
हाँ नमस्कार नमस्कार,
सर नमस्ते सर, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी सर मैं। आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद सर आपका। बाकी समस्या सर मैं लिखित में दे दूंगी मैं आपको।
बहुत बढ़िया।
मेरी।